सर आप लास्ट टाइम थे तो मैंने एक स्टॉक सजेस्ट किया था, लोगों का फेवरेट ITC 208 पे, वह 215 हो गया।
जी
और एक उसका मैंने कॉल सजेस्ट किया था 6 रुपये में अगस्त का बाई करने का, वह 9 रुपया हो गया।
ठीक है, तो आपने ITC जैसे स्टॉक को चला दिया जो कि इमूवेबल एसेट्स में जिसकी गिनती होने लग गई थी।
सर ये जो इमूवेबल स्टॉक है ये सबसे बड़ा मूवेबल स्टॉक बन सकता है, 239 के ऊपर निकल गया तो ये।
ठीक है, 239 जो इसका 52 वीक का हाई भी है, अगर उसको तोड़ेगा तो चंद्र जी कह रहे हैं कि फिर ये भी रॉकेट हो जाएगा। तो लेकिन 239 कब टूटता है देखना होगा। फिलहाल 212 के लेवल्स पे काम कर रहा है, जो कि अपने आप में बढ़ा हुआ लेवल है, क्योंकि हमने बहुत और नीचे लेवल से चंद्र जी हमने जब एंट्री करी थी तो क्या लेवल्स थे?
सर 208।
208 पे। ठीक है, 208 और बल्कि मैं
सर परसों के पेपर में एक हेडलाइन थी, फ्राइडे को एक पेपर में हेडलाइन थी बड़े पेपर में कि जोमेटो 50% बढ़ा है, उससे पब्लिक को खुशी नहीं हुई है जितना ITC के 3% बढ़ने पे खुशी हो रही है।
<laughs> ठीक है, ITC इतना सा भी हिलता है तो ज़्यादा अच्छा है, लोगों को खुशी होती है, क्योंकि एक तरीके का एक ऐसा सब्जेक्ट हो गया है ITC, एक लाफिंग स्टॉक जिसको बोलते हैं अंग्रेजी में, कि लोग उस पर उसी पे चुटकुले बनाते हैं, मीम्स बनाते हैं और उसके अराउंड इस तरीके की चीज़ें चलती हैं। ठीक है चंद्र जी, और कुछ अपडेट्स हैं?
सर एक स्टॉक बताया था लास्ट टाइम हबटाउन करके, 28 के ऊपर बाई करना था,
कौन सा था सर?
वो कल भी अपर सर्किट था। और हबटाउन HUBTOWN।
अच्छा, हाफ टाउन, जी जी ठीक है। आपको दर्शक लोग, कुछ एक दर्शक thank you भी बोल रहे हैं, रतीश जी हैं, वो हब टाउन के लिए thanks कर रहे हैं आपको।
Thank you sir. उनको बोलिए अभी भी होल्ड रखे और पैसे में और ऊपर जाने के चांसेस है स्टॉक के।
ठीक है, होल्ड रखिए और ऊपर जाने के चांसेस हैं, सर्किट लगा हुआ है। नहीं तो एंट्री हो नहीं सकती है चंद्र जी, लेकिन अगर मौका मिले तो एंटर करना चाहिए।
नहीं सर, सर ऑलमोस्ट खुद ही सर्किट लग रहे हैं इसमें, परसों भी सर्किट था, आज भी सर्किट है।
ठीक है, अब आपने रिकमेंड किया है तो सर्किट ही लगेगा, रॉकेट तो होना ही होना है। ठीक है, इसके अलावा सर?
Thank you sir. सर एक स्टॉक पहले रिकमेंड किया था सर, Rane Holdings करके,
जी
तो मैंने कहा था 685 के ऊपर सस्टेन किया तो स्टॉक ब्लास्ट हो जाएगा। आज 780 का हाई है इसका।
ठीक है,
मेरा पहला टारगेट 730 था, सेकंड टाइम जब एंट्री दी थी तब नेक्स्ट टारगेट 800 900 का था, आज ऑलमोस्ट सेकंड टारगेट भी हिट हो गया इसका।
ठीक है, अभी क्या करना चाहिए सर?
सर 50% पोजीशन बुक कर ले, 50% अभी भी होल्ड रखे इसको।
ठीक है, 50% बुक कर लीजिए, 50% बनाए रखें Rane Holdings. ठीक है सर, और कुछ?
सर एक स्टॉक दिया था रेलिगेयर 140 में दिया था,
जी, 166, 167 अपने हाइस पे काम कर रहा है, 2.5-3% तो आज भी बढ़ा हुआ है। क्या करना है सर?
सर इसमें 80% बुक करना है, 20% अभी भी रन करना है इसको।
ठीक है, 80% लेकिन निकाल लीजिए पोजीशन।
और जो 20% और 20% जो पोजीशन है उसमें 155 का क्लोजिंग में से स्टॉप लॉस लाके होल्ड रखे।
हाँ जी जी
एंट्री 140 की है तो ये 20% भी आपको 15 रुपया गारंटेड प्रॉफिट देने वाला ही है।
ठीक है, तो इसका भी प्रॉफिट लॉक कर दिया, लेकिन इसको 20% में को छोड़ करके और उसमें स्टॉप लॉस हायर लेवल्स पे लगा करके और इसको छोड़ा हुआ है। ये ऊपर की क्रीम होती है जो चंद्र जी छोड़ देते हैं कि केक तो पूरा आपने ले लिया है, उसके साथ में आइसिंग भी आप लीजिए, तो वो भी ऐड करने के लिए एक मौका छोड़ देते हैं। ठीक है, इंटरेस्टिंग सर। और कुछ?
सर एक स्टॉक दिया था कैरियर पॉइंट 153 के ऊपर लेना था, आज 155 156 चल रहा है, अभी भी उसको होल्ड रखना है।
इंडियन ऑयल,
Career point,
ठीक है, ये आपने तब दिया था जब मैं नहीं था।
yes sir.
अच्छा, कैरियर पॉइंट, ठीक है। आज भी 1.5% बढ़ा हुआ है।
Sir ये 155 पे दिया था,
जी जी
ये स्टॉक होल्ड रखे और ऊपर जाने पोटेंशियल है इसमें अभी भी।
ठीक है, करियर पॉइंट में अभी होल्ड रखें और ऊपर जा सकता है, पोटेंशियल बहुत है। ठीक है सर, कुछ और अपडेट कर रहे हैं सर?
नहीं सर।
ठीक है, एक अपडेट महेश गुप्ता जी मांग रहे हैं और अभी हमने किसी और एक्सपर्ट से भी ये सवाल पे जवाब लिया था और आपसे वापस वो पूछ रहे हैं, नवकार आपने दिया था, ये पूछ रहे हैं नवकार अब कब चलेगा? नवकार कॉर्पोरेशन रेंज में अटक गया है सर।
सर 55 के ऊपर ऊपर निकल गया तो स्टॉक ब्लास्ट हो जाएगा ये वापस,
55 इसका 52 वीक हाई है और हाल ही में लगाया हुआ उसके ऊपर।
उसके ऊपर निकलेगा तो स्टॉक ब्लास्ट हो जाएगा।
ठीक है, अभी क्या करना चाहिए फिर, अभी इसमें बने रहें?
सर बने रहे और इसमें 49 का क्लोजिंग बेसिस स्टॉप लॉस लाके होल्ड रखे इसे, अभी भी स्टॉक बुलिश लग रहा है।
ठीक है, अभी भी कहीं कुछ वीकनेस नहीं है, एक रेंज में है। तो महेश जी आपके लिए राय ये है कि 49 का क्लोजिंग बेसिस स्टॉप लॉस लगा करके बने रहिए, वापस मिल जाएगा आपको, आपके लेवल्स में मिल जाएंगे। मुझे ये नहीं पता एग्जैक्टली आपने कहीं के लेवल्स में एंट्री करी है, लेकिन और पर अगर 55 को तोड़ता है तो फिर ये भी रॉकेट हो जाएगा। ठीक है चंद्र जी, फिर कुछ एक सवाल ले लूँ या अभी कुछ रिकमेंडेशन ऐड कर रहे हैं?
रिकमेंडेशन ऐड कर देते हैं।
ठीक है, बता दीजिए।
सर एक स्टॉक है Krebs bio, KREBS।
KREBS।
Krebs bio ji,
Yes sir.
7.5% तो आज भी बढ़ा हुआ है सर ये।
Sir ये 126 के ऊपर क्लोज करें तो आपको ऐड करना है,
ठीक है,
क्लोजिंग का वेट करना है सर, इसमें क्लोजिंग का वेट करना है इसमें।
ठीक है, क्लोजिंग का वेट करें।
इसका पहला टारगेट होगा
हाँ, 126 के ऊपर निकलता है अगर तो इस पे इसमें एंट्री करी जा सकती है। ठीक है, लेवल्स बता दीजिए सर।
सर, इसका पहला टारगेट 133 का होगा, 138, 140, 145 और 150 का होगा।
ठीक है, 133, 138, 140, 145 तक के टारगेट्स के लिए क्रेब्स बायो 126 के ऊपर में एंट्री करनी है। आज का हाई 125.85 है, उसके अभी थोड़ा सा नीचे आया है। अगर वापस से ऊपर चल करके उसको तोड़ता है, उसके ऊपर की क्लोजिंग देता है या उसके ऊपर सस्टेन करता है तो 126 के ऊपर में एंट्री के लेवल्स आएंगे, एंट्री का मौका आएगा, सिग्नल आएगा। टारगेट्स आपको बता दिए हैं, तो ये टारगेट्स के लिए 138, स्टॉप लॉस कहाँ लगा रहे हैं सर? 126 पे अगर मेरी एंट्री है तो
सर जो स्टॉप लॉस लगाएंगे अपने लोग 118 का क्लोजिंग बेसिस पे।
ठीक है, बहुत नीचे का नहीं दे रहे हैं, जबकि स्टॉप सपोर्ट लेवल इसके 113, 114 के आसपास के होंगे, लेकिन चंद्र जी कह रहे हैं 118 का स्टॉप लॉस लगा करके इसके अंदर में 126 पे एंट्री करी जा सकती है। ठीक है, और 150 तक के टारगेट लॉन्गर उसमें है, लेकिन शुरुआत होगी 138, 140 के टारगेट से। ठीक है, और कुछ चंद्र जी?
सर एक स्टॉक है नेस्ले,
ठीक है, अब चंद्र जी महंगे स्टॉक्स बताने लग गए हैं। ठीक, 18,160 रुपये का, 165 रुपये का आज चल रहा है क्या?
सर 18,250 के ऊपर लेना है।
अच्छा ठीक है, 18,250 के ऊपर में एंट्री।
इसका पहला टारगेट जो
जी बताइए।
18,450, 18,500, 18,800, 19,000 और 19,500 का टारगेट होंगे।
ठीक है, तो ये राय है नेस्ले इंडिया पे चंद्र जी की। और ये कितने समय के लिए देख रहे हैं सर, नजरिया कितना लंबा है?
सर ये शॉर्ट टर्म का नजरिया है। और सर जैसे मैंने लास्ट टाइम आईटीसी के लिए कहा था कि कोई सेफ ट्रेडर है तो आईटीसी का कॉल बाई कर सकता है, सिमिलरली यहाँ पर अगर जो कोई सेफ ट्रेडर जो फ्यूचर ऑप्शन करता है वो 18,500 का कॉल भी देख सकता है अगले महीने का, जो 270 पे चल रहा है अभी।
ठीक है, तो 18,500 का कॉल नेस्ले इंडिया का अगले महीने का, यानी कि अगस्त महीने के का कॉल अभी कितने का चल रहा है सर?
सर 270 आसपास चल रहा है वो।
270 के आसपास चल रहा है, उसको भी बाय करके चल सकते हैं। तो ये भी एक तरीका है अगर आप सेफली काम करना चाहते हैं और प्लस अगर आप F&O समझते हैं तो आप उस तरीके से भी काम कर सकते हैं। ठीक है,
सर वो जो ऑप्शन है वो डबल ट्रिपल होने की पोटेंशियल रखता है।
ठीक है, तो ऑप्शन में आपको ज़्यादा तरीका ज़्यादा अच्छा है कि जिसमें आपको ज़्यादा बड़ा मुनाफा कमाया जा सकता है, दुगना से तिगुने तक का। ठीक है, और कुछ सर?
सर एक स्टॉक है high risk high return traders के लिए है, इंडिया बुल हाउसिंग फाइनेंस।
ठीक है, इंडिया बुल्स हाउसिंग फाइनेंस 2-2.25% बढ़ के काम कर रहा है सर 289.90 पे। क्या करना है इसमें?
सर ये 292 पे सस्टेन करे तो बाई करना है। इसका पहला टारगेट 300 का होगा, दूसरा टारगेट 312 का होगा और थर्ड टारगेट 350 का होगा इसका।
ठीक है, 350 तक के टारगेट्स के लिए India Bulls housing finance buy करके चल सकते हैं। 292 के ऊपर, 292 के ऊपर में सस्टेन करने को पे करें।
Yes sir.
ठीक है, तो 290 पे अभी चल रहा है, 2 रुपये ऊपर में अगर आकर के और 15 मिनट भी अगर रुक जाता है तो मैं बाय कर लूँ।
Yes sir.
ठीक है, 290 के ऊपर में बाइंग और बड़े टारगेट्स के लिए इंडिया बुल्स हाउसिंग फाइनेंस को देख रहे हैं चंद्र जी। ठीक है सर, कुछ और?
बस सर आज के लिए इतना ही।
आज के लिए इतनी। ठीक है, फिर मैं कुछ एक सवाल ले लेता हूँ सर, और एक सवाल जिससे, ठीक है, इसको भी थोड़ी देर में ले लेते हैं, तब तक आप मेरे को
Yes sir. सर एक छोटा सी बात कहनी थी आपसे।
जी जी बताइए।
सर अबान ऑफशोर का स्टॉक रिकमेंड किया था आपके यहाँ चैनल पे
उसमें 2-3 तो सर्किट मैंने बीच में देख लिए थे।
42। सर उसमें 4 दिन लास्ट सर्किट थे और आज ऑलमोस्ट गैप अप ही खुला था स्टॉक।
जी।
सर ये 42 पे ऐड करने का था, 42 वाला आज 51 का हाई हो चुका है इसका, और अब 53 के ऊपर में असली पार्टी स्टार्ट होने वाली है इसकी।
ठीक है, और ये तो लॉन्ग टर्म के लिए आपने दिया है, तो ये तो कभी भी जब मौका मिले तो इसके अंदर में एंट्री करके रख लिया जाए। वहाँ से भी अभी तक अच्छा मुनाफा दे रहा है, आपने जिन लेवल से दिया था 40, 41, 42 के लेवल से, 43 के लेवल से, वहाँ से होते होते 49, 50, 51 तक के लेवल्स टच कर चुका है। वो अपने आप में एक छोटे शेयर के लिए, छोटा जो कम पैसे का शेयर है उसके अंदर में अगर 5 रुपये 10 रुपये तो मतलब आराम से वो 10% से 20% मुनाफा ऑलरेडी दे चुका है। और उसके ऊपर तो आप बहुत बड़े लेवल से इसके अंदर में देख रहे हैं, तो वो भी अपने आप में उसके लिए देखा जा सकता है। ठीक है
सर एक छोटी सी बात कहनी थी इसमें, जो आपके ट्रेडर है जो trading करना जानते हैं मार्केट में, उनके लिए ये स्टॉक 53 के ऊपर में अगले 2 साल के लिए बेस्ट ट्रेड करने के लिए स्टॉक हो जाएगा।
जी जी।
ऊपर आए तो आप बेचो, नीचे आए तो फिर इसको ऐड करते जाओ, इसमें पोजीशन बनाते जाओ और एग्जिट करते जाओ। trading करने के लिए बहुत अच्छा स्टॉक हो जाएगा।
अच्छा, तो इसमें दोनों चीज़ें आप कह रहे हैं कि अगर किसी को बाय करके रखना है तो उसके लिए भी मल्टी बैगर है, वो चुपचाप बना रहे और उसके बाद उस पर ध्यान ना दे, और किसी को अगर ट्रेड करना है तो उसको दोनों मौके ये देता रहेगा, बार बार बाइंग सेलिंग बाइंग सेलिंग के भी मौके देता रहेगा, ये कह रहे हैं?
Yes sir,
ठीक है, बढ़िया। सर मैं जल्दी से सवाल ले लेता हूँ, बहुत सारे सवाल आ गए हैं। रविंद्र जी का सवाल है Sunflag iron, Sunflag iron कोई स्टॉक है सर?
yes sir, yes sir.
क्योंकि आज मेटल सेक्टर आजकल काफ़ी चर्चा में है और अभी विशाल जी भी वही कह रहे थे कि जिंदल स्टील और बाकियों पे हमने बात करी थी। 5.5% बढ़ करके ये भी काम कर रहा है सनफ्लैग, कैसा दिख रहा है सर?
Sir ये 90 रुपये 40 पैसे के ऊपर स्टॉक बहुत अच्छा बुलिश लग रहा है।
90.45 के ऊपर।
90 40 के ऊपर स्टॉक निकल गया तो स्टॉक बुलिश हो जाएगा ये।
ठीक है, ऑलमोस्ट उसी के लेवल्स के आसपास हैं हम, 89, 10 और वो वाला, और उन्हीं लेवल्स के आसपास 90 रुपए के आसपास आकर के वापस थोड़ा सा कूल डाउन हुआ है। तो रविंद्र जी इस पर नज़र रख सकते।
तो सर वहां से ये इसका पहला टारगेट 9500 110 का होगा।
ठीक है, ये लेवल्स पे ध्यान रखिए रविंद्र जी, जब उसको ब्रेक करता है ये तो उसके बाद बहुत अच्छे मोमेंटम इसमें देखने को मिल सकता है। ठीक है, राजा मुखर्जी जी पूछ रहे हैं चंद्र जी, वो आपने जो अबान ऑफशोर दिया था उसमें पूछ रहे हैं कि टारगेट कितना है 10 साल में।
सर उनको बोलिए 53 निकलने दें और उसको सस्टेन करने दें, फिर 10 साल किसने देखा, अपने 10 महीने बाद में बात करेंगे स्टॉक के लिए।
ठीक है, नहीं वो अपने तरफ से पूछ रहे हैं कि क्या 5000 के टारगेट देख सकते हैं क्या?
सर पॉसिबल बहुत कुछ है, पर सर स्टेप बाय स्टेप चलते तो ज़्यादा इजी होगा।
ठीक है, ठीक है, तो ये है राजा जी राय, और वो उसी तरीके के लेवल्स बता चुके हैं। 5000 ना भी हो, अगर 500 भी होता है तो भी मल्टीबैगर हुआ, 10 गुना हुआ, तो उस हिसाब से आप अंदाज़ा लगा सकते हैं। ठीक है सर, दिनेश जी का एक सवाल है, इंडो बोरेक्स और उज्जीवन स्मॉल फाइनेंस दोनों को एक एक बार देख लीजिए।
Okay sir.
Indo Borax chemical BSE का स्टॉक है, सर्किट टू सर्किट काम करता है, लेकिन आप उन चार्ट्स को भी ठीक से पढ़ लेते हैं तो इसलिए आपसे राय लेना अच्छा रहेगा। 1896 पे है अभी, आज 5% गिर के सर्किट पे ही
सर आज जो इसमें कैंडल बन रहा है वो काफ़ी वीक बन रहा है और क्लोजिंग अगर ऐसे ही आती है, अभी ये लाइव कैंडल है तो उतना प्रॉपर नहीं आइडिया आ रहा है। अगर ये ऐसा ही कैंडल अगर ये क्लोज पर आता है तो ये बेयरिश इंगल्फिंग पैटर्न बन जाएगा, वो काफ़ी वीक होता है और उसका लो अगर कल ब्रेक होता है तो इसमें थोड़ी वीकनेस आएगी स्टॉक में। तो अगर जो उनकी एग्जिस्टिंग पोजीशन है तो थोड़ा प्रॉफिट बुक करें अभी।
एग्जिस्टिंग पोजीशन है तो प्रॉफिट बुक करें। और अगर सर क्लोजिंग उसी तरीके की अगर देता है जो आप कह रहे हैं, जिस तरीके का कैंडल दिख रहा है, अगर आज क्लोज भी उसी कैंडल पे होता है तो शॉर्ट का सिग्नल है कल के लिए।
सर ये कैश स्टॉक है तो सर इसमें शॉर्ट जाके कोई फायदा नहीं होगा।
अच्छा ठीक है। Ujjivan small finance bank,
Yes sir.
सर ओजीवन माइनर सपोर्ट पर है, 31.50 के ऊपर निकलेगा तो ही लॉन्ग में इंटरेस्ट है, बाकी को इंटरेस्ट नहीं है इस प्राइस पे। रेंज में चल रहा है स्टॉक को मतलब नहीं है सर ट्रेड करके इसमें।
ठीक है, रेंज में है, सपोर्ट लेवल्स के आसपास है, लेकिन कुछ खास इसमें दिख नहीं रहा है, तो इसलिए दिनेश जी इससे स्किप ही कर सकते हैं। सैटिन देख लीजिए sir,
Yes sir.
Satin credit care आज 1.25% गिर के काम कर रहा है, चार्ट भी पूरा खराब होता जा रहा है।
Yes sir. Sir satin अपने स्ट्रॉन्ग सपोर्ट पर है और 94 के ऊपर निकलेगा तो स्टॉक ब्लास्ट हो जाएगा।
ठीक है, लेकिन शर्त यह है 91 कि 94?
4 के ऊपर निकल 94 के ऊपर निकलेगा तो ब्लास्ट हो जाएगा स्टॉक।
ठीक है, अगर पोजीशन है तो स्टॉप लॉस कहाँ लगाएं सर?
सर पोजीशन है तो 85 का क्लोजिंग में स्टॉप लॉस लगा है इसमें।
ठीक है, अगर अभी एग्जिस्टिंग पोजीशन है तो 85 का क्लोजिंग बेसिस स्टॉप लॉस लगा लें और नई एंट्री बना सकते हैं।
सर उनसे एक चीज कहनी थी सर, अगर जो उनका स्टॉप लॉस जाए तो एक बार पोजीशन से बाहर आ जाए और फिर अगर जो 94 का लेवल क्रॉस होता है तो री एंटर करे तो स्टॉक उनको बड़ा मूव देगा।
ठीक है, एंट्री का लेवल 94 के ऊपर है तो 94 जब आता है तो फिर उसमें एंटर कर सकते हैं। क्यूपिड देख लीजिए सर, राजीव सावल जी का सवाल है।
Yes sir.
Cupid limited 255.65 पे चल रहा है, 4% आज भी बढ़ के काम कर रहा है।
सर स्टॉक बुलिश लग रहा है और 244 का क्लोजिंग बेसिस स्टॉप लॉस लगा इसको बाई भी किया जा सकता है। एग्जिस्टिंग है तो स्टॉप लॉस ये लगा ले, नया लेना है तो भी लगा ले स्टॉप लॉस।
ठीक है, तो
244 का और पोजीशन बनाई जा सकती है।
ठीक है, तो क्योंकि थोड़ा वोलेटाइल रहने वाला होगा ये वीक शायद, तो थोड़ा सा स्टॉप लॉस का जरूर ध्यान रखें। नरेंद्रजीत सिंह जी का एक सवाल है चंद्र जी, ग्लोबस स्पिरिट पे आपने बहुत अच्छे लेवल्स पे दिलवाया था, उसमें काफ़ी मुनाफा कमाया था आपने।
यस सर।
ग्लोबस स्पिरिट अभी कैसा दिखता है?
सर अभी भी स्टॉक बुलिश है, 740 का प्राइस है और आज शायद अपर सर्किट है, आज भी मैंने देखा था इसे। सर ये स्टॉक 360 में रिकमेंड किया हुआ है, अब 740 में रिकमेंड करना जस्टिफाई नहीं हो रहा है।
क्या करना है? ठीक है,
स्टॉक अभी भी बुलिश लग रहा है और कोई जिसने अगर एग्जिस्टिंग पोजीशन है किसी की तो 700 का स्टॉप लॉस बना के अभी भी होल्ड रख सकता है इसको।
ठीक है, लेकिन नई पोजीशन नहीं बनानी।
नहीं सर, नई के लिए बहुत रिस्की है, इस प्राइस में बहुत रिस्की है।
ठीक है, इसके आधे से भी कम के लेवल्स पे।
सर अगर जो कोई अग्रेसिव ट्रेडर है, सर अगर जो कोई अग्रेसिव ट्रेडर है तो उसे 700 का क्लोजिंग में स्टॉप लॉस लाके नहीं बनाना है तो भी बना सकता है।
ठीक है, अगर रिस्की ट्रेडर्स के लिए है, लेकिन अदरवाइज क्योंकि बहुत नीचे लेवल से चंद्र जी इसको यहाँ तक ला चुके हैं, तो अब इनको लगता है कि अब ये महंगा हो चुका है।
सर ये ओनली फॉर रिस्की ट्रेडर्स होगा।
अब तो ये केवल इनके लिए प्रॉफिट बुकिंग का कैंडिडेट है कि अब जितना इसमें से ये प्रॉफिट निकाल रहे हैं वो निकालते चल रहे हैं धीरे धीरे और थोड़ा थोड़ा छोड़ते जा रहे होंगे। नई एंट्री के हिसाब से थोड़ा सा कुछ कंफर्टेबल इसमें कुछ है। ठीक है, सेंचुरी प्लाई देखा था क्या था हमने चंद्र जी?
नहीं सर।
नहीं, शाहिद जी का एक सवाल है सेंचुरी प्लाई, एक बार देख लीजिए।
नहीं सर।
इसमें भी आज करीब 2.5-3% की बढ़त दिख रही है।
सर 446 का इसमें रेजिस्टेंस है, वो रेजिस्टेंस क्रॉस हुआ है तो ये एंटर करेगा। रेजिस्टेंस बहुत नजदीक में है इसमें।
ठीक है, तो रेजिस्टेंस के आसपास है, रेजिस्टेंस जब क्रॉस करता है ऊपर निकलेगा तब इसमें बाय का सिग्नल आएगा, तब एंट्री कर रहे हैं। नितिन स्पिनर,
Yes sir.
ये भी 5% बढ़ा हुआ है आज।
सर ये ओवरबॉट जोन पे चल रहा है, जिसकी एग्जिस्टिंग पोजीशन है उसे कहिए धीरे धीरे प्रॉफिट बुक करना स्टार्ट कर दे, नई पोजीशन स्ट्रिक्टली अवॉइड करे। इस प्राइस पे डायरेक्ट होके नीचे आता है, स्टॉक का ट्रेंड बहुत बुलिश है, 170 आसपास है तो री एंट्री का सोचे, इस प्राइस में री एंट्री नहीं करेगा।
ठीक है, तो ये राय है रविंद्र जी आपके लिए कि ये तो इस समय उन लेवल्स पे है जहाँ पे प्रॉफिट बुक करना चाहिए, तो अगर आपकी पहले की पोजीशन है तो आप बुक करिए। नई पोजीशन बनाने के लिए दोनों तरफ आपको मौका मिलेगा, अभी महंगा हो चुका है तो अभी एंट्री करने का कोई मतलब नहीं बनता है। ठीक है, चंद्र जी तिरुमला,
सर ये स्टॉक 90 रुपये से सीधा 204 रुपये हो गया सर, 90 वाला सीधा 204 हो गया है, तो इस प्राइस में एंट्री करना जस्टिफाइड नहीं होता।
ठीक है sir, Tirumalai chemicals,
Yes sir.
इसमें भी आज एक अच्छा मोमेंटम देखा गया, करीब 7% चला है, 192 पे काम कर रहा है।
सर ये स्टॉक मैंने मेरे कस्टमर्स को दिलवाया हुआ है 150 आसपास में, आज 192 चल रहा है, तो एग्जिस्टिंग पोजीशन है तो प्रॉफिट बुक करना चाहिए सर। रनअप अच्छा आ गया है ये सब स्टॉकों में।
ठीक है, और नई एंट्री करनी हो तो किन लेवल्स पे करें?
सर नई एंट्री करनी है तो 180 अगर जाए डिप में तो ये ऐड करें, इस प्राइस में ना करें।
ठीक है, इसमें एंट्री का भी कोई स्कोप नहीं है, प्रॉफिट बुक करने का टाइम है। रतीश जी का सवाल है सर, एप्कोटेक्स इंडिया।
Apcotex Industries,
Yes sir.
ये भी 7.5% बढ़ा हुआ है स्टॉक, 351 पे चल रहा है।
सर ये स्टॉक 356 पर ब्लास्ट हो जाएगा, 375, 400, 450 के लिए रॉकेट की तरफ भागेगा सर।
ठीक है, 356 का इंतजार करिए। 354.15 का आज का हाई है, 356 को तोड़ता है तो उसके ऊपर में ब्लास्ट हो जाएगा, ये कह रहे हैं चंद्र जी।